नमस्कार दोस्तो आज किस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हमारे पास है ओपो F23 5G latest smartphone जो की रिसेंटली ओफलाइन मार्केट में इंडिया में लॉंच हो चुका है और आज किस वीडियो में हम करेंगे इस फॉन की unboxing अगर सबसे पहले बात करें इस phone की box की तो आपको इस तरह का box मिलता है ऊपर ओपो F23 5G लिखा हुआ मिल जाता है नीचे आपको 23N ओपो लिखा हुआ मिल जाता है इस साइड भी आपको कुछ specification देखने को मिल जाते हैं box के back side में भी आपको कुछ latest phone के specification देखने को मिलेंगे जिने आप स्वयम देख सकत हो एंड इस साइड में आपको box के ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है भाई सब कुछ OPPO F23 5G की ब्रांडी की देखने को मिलती है और दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा तो यह थे box के ऊपर कुछ highlight features आप करते हैं स्वान की unboxing और देखते ह है तो दोस्तों box को हमने कर लिया है open box के अंदर दोस्तों आपको मिलता है एक white box इस white box के अंदर आपको एक user manual guide मिलता है transparent cover मिलता है and user manual guide के अंदर यह आपको Seme Injected dus देखने को मिल जाती है दोस्तों इसको रखते हैं side में जोस्तों इसके बाद आपको box के अंदर मिलता तोश का new phone oppo f23 5G तो दोस्तो इसको भी हम रखते है side में जोस्तु की इस और सायड़ली देखने को मिलते हैं जोसो इसको बाद आपको मिलता सब कुछ आपको ओपो F23 5G के अंदर देखने को मिलता है दोस्तों यह है ओपो F23 5G का फर्स्ट इंप्रेशन अगर बात करें सबसे पहले ओपो के इस फॉन के डिजाइन की तो यहां पर आपको ओपो A78 जैसा ही थोड़ा सा मिलता है जोलता डिजाइन देखने को मिलता है यह काफी ज्यादा ट्रेंडिंग भी है और इसके बाद आगर बात करें इस फॉन की वेट थिकनिस की तो यहां आपको 8.2 mm की थिकनिस एंड 192 ग्राम का वेट देखने को मिलता है अब दोस्तों वहीं बात करें इस फॉन की बिल्ड उकाल्टी की तो यह पूरा फॉन कर तम यह खी आप 시 पूर्ट माइक एंड 35 mm यह देखने को मिलता है वहीं दोस्तों इसके राइट साइड में आपो पाव बटन अब देखने को मिल जाता है इसके फ्रेंट में अगर हमने रिखने की नहीं अता है तो यह था इस फ़ोन का फिजिकवा ओब वर्यू अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 6.72 इंच का फ्लेजडी प्लस IPS LCD स्क्रीन जो की 120 हर्स के रिफ्रेस्ट के साथ आता है तो अगर प्राइस को देखा जाए तो अगर इसमें इसमें यहां पर आपको 120 हर्स का डिफ्रेस्ट देखने को मिलता है तो ऐसा नहीं है कि दिस्प्ले वेकार डिस्प्ले भी ठीक है अगर हाड़्वेर की बात करें तो यहां पर आपको स्नेप्ट रगन 695 अक्ताको मिलता है यहां हाड़्वेर भी आपको 15-1600 के बीच में आप कि यहां पर यह क्या हो क्या बात किया है उपको ने पता नहीं 22,000 के उपर के फॉन में अपने इस फॉन में भी इसने स्नेप्ट ड्रगन 695 अक्ताकोर्स CPU दिया है जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया अगर इस फॉन के अगर हम इस्टोरेज की बात की जाए तो आपको इस फॉन के साथ 8GB RAM के साथ 8GB का एक X-band memory का option मिलता है वहीं इसमें आपको 256GB का भी storage देखने को मिलता है तो यह इस फॉन के लिए काफी अच्छी बात है साथी साथ यह फॉन Android 13 पर run भी करता है बैंटरी की बात करें तो इस फॉन के साथ आपको 5RMH की बैंटरी मिल इसमें 64GB XL का main camera देखने को मिलता है 2MB XL का इसमें आपको micro lens एंड 2MB XL का यहां पर आपको depth sensor देखने को मिल जाता है वहीं इसके front पर आपको 32MB XL का एक selfie camera भी देखने को मिलता है camera features की अगर बात की जाए तो इसके rear पर आपको portrait mode का option देखने को मिल जाता है वहीं night में photography लाने के लिए इसमें आपको night mode का भी option देखने को मिलता है इसके rear से आप only flashivity तक का ही video record कर सकते हो अगर इसमें 4K तक का वीडियो का option होता तो camera और भी बहतर बन जाता अब दोस्तों अगर camera modes की बात करें तो मोर में जाकर आपको इसमें pro, panorama, slow motion video, timeless video के अलावा और भी कई सारे camera modes देखने को मिल जाते हैं अगर स्वन की picture quality की बात करें तो दोस्तों outdoor condition में मुझे स्वन का camera काफी कमाल का देखने को मिला है जैसे या आप किसी pictures को zoom करोगे तो कैसा भी कोई भी problem आपको स्वन के camera के वो भी काफी सांदार detailing के साथ, वहीं स्वन के selfie भी काफी सांदार देखने को मिलेगी, इसकी tone वगरा आपको काफी कमाल की ही देखने को मिलेगी, तो दोस्तों overall अगर camera की बात करें तो ओपो F23 5G का camera काफी सांदार देखने को मिला है मुझे, अब दोस्तों स्वन के कुछ special features की बात करें तो special features में आपको split screen, flexible window, click return, smart, slide bar, के अलावा kits, space वगरा आपको काई सारे special features इस phone के साथ आपको देखने को मिल जाते हैं, वहीं दोस्तों स्वन के अगर हम कुछ security की बात करें तो password and security में जाकर आपको दोस्तों lock screen, face lock, fingerprint and privacy password का आपको option देखने को मिलता है, यहा अब दोस्तों display and brightness में जाकर आपको light mode and dark mode का option भी देखने को मिल जाता है, थोड़े नीचे की और आपको eye comfort का भी option देखने को मिलता है, तो दोस्तों यह तो थे OPPO F23 5G के कुछ special and highlight features, अब दोस्तों इस phone की अगर pricing की बात करें, तो यह phone लगबग आपको 25 रुपका देखने को मिलता है, लेकिन card word लगा कर आपको यह phone 23,000 के आसपास देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों बस यही था आज की इस वीडियो में, अगर overall इस phone की बात करें, तो दोस्तों इस price range में यह phone मुझे काफी ज़्यादा over price देखने को मिला है, अगर company को इस price range में फोन लांच कर आपको कैसा लगा है, तो मुझे उम्मीद है दोस्तों यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी, पसंद आए तब लिए इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मिलते हैं कि नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तेक लिए गुड़बा जहिन